हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं company law. Company law के अंदर हमारा Director चैप्टर चल रहा है। Director के अंदर हमने समझ लिया कि Director क्या होता है और इसके साथ में हमने उसका Appointment समझ लिया, कितने तरह के Director होते हैं और किस किस तरीके से उनका Appointment होता है, वो हमने अच्छे से समझ लिया। आज के इस लेक्चर के अंदर अगर किसी पर्सन को Director बनना है तो उसे एक DIN नंबर चाहिए होता है, उसी के बारे में हम बात करने होते हैं। अगर आप किसी कंपनी में Director के तौर पर अपॉइंट होना चाहते हो तो आप ऐसे ही नहीं हो सकते, आपको इसके लिए एक नंबर मिलता है जिसको DIN नंबर बोलते हैं। फुल फॉर्म होती है director identification number, DIN number. जैसे अगर आपको वोट देना का राइट मिले, कब मिलेगा? जब आपकी उम्र 18 साल हो जाएगी, उसके बाद आप वोटर आईडी कार्ड बनाएंगे, फिर आप वोट दे सकते हैं। अगर आपको आउटसाइड कंट्री के ट्रेवल करना है तो आपको पासपोर्ट की जरूरत पड़ती है, है ना। अगर आपको इनकम टैक्स रिटर्न भरना है और तो आपको वहां पर पैन कार्ड की जरूरत पड़ती है, है ना। तो ऐसे के ऐसे अगर आपको Director के तौर पर किसी कंपनी में अपॉइंट होना है और आप अप्लाई करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप पर्सन, वो जो भी पर्सन अप्लाई करना चाहता है एज ए Director बनने के लिए, तो उसके पास एक DIN नंबर होना चाहिए। Director आइडेंटिफिकेशन नंबर होना बहुत जरूरी है। अगर उसके बाद DIN नंबर नहीं है तो फिर अप्लाई नहीं कर सकता, ठीक। तो ये DIN नंबर के ऊपर companies act 2013 के Section 153 से लगाकर 159 तक, Section नंबर 153, 154, 155, 156, 157, 158 और 159 टोटल हो गए आपके लगभग 7 सेक्शंस। तो ये पूरे के पूरे DIN नंबर पर है, Director आइडेंटिफिकेशन नंबर को हम उसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन देते हैं। सबसे पहले DIN कहां से बनाएं? क्या हमें ई मित्र जाना पड़ेगा DIN लेने के लिए? नहीं। तो आइए मैं आपको समझाता हूं। वो दे रखा है Section नंबर 153 के अंदर। Section नंबर 153 बोलता है जो भी पर्सन जो प्रपोज है, अपॉइंट होना चाहता है as a director, shall apply to central government, केंद्रीय सरकार, MCA, ministry of corporate affairs में, या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट बोल सकते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट को वो उसे सेंट्रल गवर्नमेंट से DIN नंबर लेना पड़ेगा, DIN के लिए उसे अप्लाई करना पड़ेगा। तो अगर किसी भी व्यक्ति को Director बनना है तो उसको सेंट्रल गवर्नमेंट से DIN नंबर लेना पड़ेगा, Director आइडेंटिफिकेशन नंबर लेना पड़ेगा। उसके लिए एक फॉर्म उसको फिल करना पड़ेगा, तभी उसे वो DIN नंबर मिलेगा। उस फॉर्म को बोलते हैं DIR 3, और ये DIR 3 फॉर्म भरना पड़ेगा, उसके बाद आपको DIN नंबर मिलेगा। लेकिन इस फॉर्म को भरते टाइम आपको बहुत सारे प्रूफ देने पड़ेंगे और फी भी जमा करानी पड़ेगी, फ्री में नहीं मिलेगा। तो इस DIR 3 फॉर्म को अच्छे से फिल करने के बाद जो भी इसकी फी है वो फी पे करने के बाद में आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंट अटैच करने पड़ेंगे, जैसे आपका फोटो, जैसे प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी और प्रूफ ऑफ रेजिडेंस, आपका जो सिग्नेचर है वो एक्सेट्रा, जो एक नॉर्मली होती है, ये सारे जो प्रूफ है ये आपको उस फॉर्म के साथ लगाने पड़ेंगे। आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए, ठीक है, ओके।
Section 154, ये तो हो गया 153 कि आपको सेंट्रल गवर्नमेंट से Director आइडेंटिफिकेशन नंबर लेने के लिए आप D I R three form भर के अप्लाई कर सकते हो, ये प्रूफ लगा करके, ये फीस के साथ। ये हो गया सेक्शन नंबर 153। ओके, अब है सेक्शन नंबर 154, ये क्या बोलता है? As per section 154 central government shall allot DIN within one month of receipt of application. आप अभी D I R three form भर के फीस के साथ, प्रूफ के साथ जमा करा देते हो तो एक महीने के अंदर अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट जो है आपको क्या कर देगी, DIN दे देगी, आपको Director आइडेंटिफिकेशन नंबर मिल जाएंगे। Okay, but if the applicant is complete in all respect then central government shall allot DIN. अगर आपने एकदम फॉर्म वगैरह सही भरा है, सारी डिटेल्स एकदम करेक्ट है, कुछ भी ऐसी चीज नहीं है जो समझ से बाहर हो या आ, जो सामने वाले DIN प्रोवाइडर हैं उनको समझ नहीं आई हो, यानी कि आपका फॉर्म एकदम कंप्लीट है, तो आपको एक महीने के अंदर अंदर DIN नंबर मिल जाएगा। अगर आपका फॉर्म है इनकम्प्लीट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट आपसे और एडिशनल इंफॉर्मेशन चाहती है, दो चीजें हो सकती है, या तो फॉर्म इनकम्प्लीट है या सेंट्रल गवर्नमेंट ने कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन आपसे मांग ली, मेल के थ्रू होगा ये, तो फिर आपको वो एडिशनल इंफॉर्मेशन जो है प्रोवाइड करनी पड़ेगी और इसके अलावा आपको हो सकता है रीसबमिशन फॉर्म भी भरना पड़े if central government is not satisfied. उसके बाद अगर सेंट्रल गवर्नमेंट सेटिस्फाइड हो गई तो, तो आपको DIN मिल जाएगा, सब कुछ सही हो गया, आपने रीसबमिशन भी कर दिया। लेकिन सब कुछ करने के बाद में भी अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है नहीं अभी भी कुछ इनकम्प्लीट है और प्रॉपर है नहीं डेटा जो चाहिए, तो उसके बाद आपका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट भी हो सकता है। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो सेटिस्फाइड नहीं हो उस एप्लीकेशन के साथ में, तो हो सकता है आपको DIN नहीं मिले। जैसे एक लड़का 18 साल उम्र नहीं हुई, 16 साल का है और वो वोटर आईडी कार्ड के लिए अप्लाई कर रहा है, तो रिजेक्ट हो जाएगा फॉर्म, वो एडिशनल इन्फॉर्मेशन मांगेंगे नहीं दूंगे तो रिजेक्ट हो जाएगा। तो सेम यहाँ पर भी जो क्वालिफिकेशन है Director बनने के लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन चाहिए होता है वो सब होना चाहिए, तभी आपको DIN नंबर मिलता है, ऐसे ही नहीं मिलेगा। और क्वालिफिकेशन क्या होता है नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर हम उसको भी समझेंगे। ठीक, सेक्शन नंबर 155 ये क्या बोलता है, prohibition of obtain more than one director identification number. मतलब आप एक से ज्यादा DIN नंबर नहीं ले सकते, एक से ज्यादा वोटर आईडी कार्ड बना सकते हो क्या, एक से ज्यादा पासपोर्ट बना सकते हो, एक से ज्यादा आधार कार्ड बना सकते हो, एक से ज्यादा पैन कार्ड बना सकते हो, नहीं तो एक से ज्यादा DIN नंबर भी नहीं मिलेगा आपको, एक ही DIN नंबर मिलता है एक इंडिविजुअल को, एक पर्सन को। ओके, सेक्शन 156 ये बोलता है कि जैसे आपको DIN मिल जाए, ठीक है, जैसे किसी पर्सन को, Director को DIN मिल जाता है, तो उस वो DIN मिलने के एक महीने के भीतर भीतर आपको जो है वो जो Director आइडेंटिफिकेशन नंबर है वो आपको कंपनी को देना होगा। कंपनी आगे जो है उसको रजिस्ट्रार को दे देगी 15 दिन के अंदर अंदर, ठीक है, ओके। ये सेक्शन 157 ये बोल रहा है company inform DIR to registrar within 15 days of the receipt DIN. आपको जैसे मुझे अगर DIN मिल गया, अब मैं जिस कंपनी में Director बनना चाहता हूं या जितनी कंपनीज में बनना चाहता हूं, मैं वो DIN नंबर उन कंपनीज को दे दूंगा और वो कंपनी उसको कहां दे देगी, आरओसी को दे देगी, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी को देगी। ओके, अगला सेक्शन नंबर 158 obligation to indicate DIN in written. अच्छा, ये जो DIN वगैरह है ना, ये आपको जो Director आइडेंटिफिकेशन नंबर है ये जहां जहां उस Director का जिक्र होगा ना उसके साथ साथ में ये DIN नंबर भी लिखना होगा।
है ना, क्योंकि ये जो डायरेक्टरी होती है ना उसमें ये सारी इंफॉर्मेशन Director की होती है, तो कोई क्रॉस चेक करना चाहे तो कर सकता है। तो जहां जहां आप Director के बारे में लिखोगे, जैसे कंपनी का रिटर्न भर रहे हो वहां Director के बारे में लिखा तो उस Director का DIN आपको लिखना पड़ेगा। कोई इन्फॉर्मेशन दे रहे हो वहां पर Director की सिग्नेचर वगैरह है तो उस Director का DIN भी आपको देना होगा, है ना। ऐसे जहां पर भी आप रेफरेंस दोगे उस Director का तो उसके साथ में आपको DIN भी देना होगा, DIN नंबर भी लिखना होगा। Okay, last and final section number 159, और वो पनिशमेंट के बारे में बोलता है। अगर आप किसी भी प्रकार का कोई फ्रॉड करते हैं या कोई मिस्टेक करते हैं, जैसे कंपनी सेंट्रल गवर्नमेंट ने आपको DIN दे दिया लेकिन आप जो है कंपनी को वो आ, नंबर दे ही नहीं रहे हैं, कंपनी जो है आरओसी को वो नहीं दे रही है, किसी प्रकार की कोई भी अगर आप मिस्टेक करते हैं तो यहाँ पर जेल हो सकती है छः महीने तक की और आप पे फाइन लगाया जा सकता है पचास हज़ार रुपये तक का पर Director. ओके, ठीक है, तो ये हो गए सेक्शन नंबर 153 से लगाकर 159 तक Director आइडेंटिफिकेशन नंबर, जिसको DIN नंबर बोलते हैं, ये कंप्लीट। नेक्स्ट लेक्चर में हम Director की क्वालिफिकेशन और डिस्क्वालिफिकेशन को देखेंगे और उसके बाद में हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। फिर हम कोई न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे। आप लोगों का सपोर्ट जो है उसकी बहुत ज़्यादा नीड है, क्योंकि मैं बहुत क्वालिटी कंटेंट डालता हूँ, आपको पता है, है ना। तो आप लोग जितना ज़्यादा सपोर्ट करेंगे उतने ही ज़्यादा लेक्चर्स आएंगे, उतना ही ज़्यादा मैं मोटिवेट होऊंगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करेंगे तो हमारा फैमिली जो है वो धीरे धीरे बढ़ेगा। उसमें आपका मुझे सहयोग चाहिए तो आप बिल्कुल करेंगे। इसके अलावा अगर कुछ पूछना हो तो कमेंट कर सकते हैं और हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए good bye and thank you.